नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम में और मैं हूँ आपके साथ गौरव राजेंद्र। जैसा कि आप जानते हैं, Ajayastromoneyguru जो कि ग्लोबल स्तर पर एस्ट्रो फाइनेंस डिजिटल एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि 42 कम्युनिटीज का एनालिसिस आप तक पहुंचाता है। चलिए शुरुआत करते हैं शो। कल कच्चा तेल 0.72 फीसदी की गिरावट के साथ आठ हज़ार दो सौ चौवन पर बंद हुआ था। कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट आई क्योंकि बाजारों में चीन में कोविड 19 के लिए बड़े पैमाने पर परीक्षण के कारण मांग में अपेक्षित गिरावट आई। आपको बता दें कि जिसने तंग आपूर्ति पर चल रही चिंता को दूर कर दिया। बाजार इस खबर से बौखला गया था कि चीन ने शंघाई में एक अत्यधिक पारगम्य ओमाइक्रोन सब वेरिएंट के अपने पहले मामले की खोज की थी और एक दिन पहले देश के सबसे बड़े शहर में नए मामले बावन से बढ़कर तिरसठ हो गए। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने चेतावनी दी है कि आगे के प्रतिबंधों से वैश्विक बाजार, ऊर्जा बाजार में विनाशकारी परिणाम हो सकते हैं। रूसी तेल की कीमतों की सीमित करने के लिए पश्चिमी देशों की योजनाओं के बारे में बाजार चिंतित है। पाइपलाइन पर अब तक आपूर्ति जारी है जो वैश्विक तेल का लगभग एक फीसदी वहन करती है। एक रूसी अदालत ने वहाँ पहले के एक फैसले को निलंबित कर दिया। आपको बता दें कि यूएस एनर्जी इंफॉर्मेशन एडमिनिस्ट्रेशंस की एक मासिक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिकी कच्चे तेल का उत्पादन अप्रैल में लगभग 0.5 फीसदी गिरकर फरवरी के बाद से सबसे कम हो गया। रिपोर्ट में दिखाया गया है कि तेल उत्पादन अप्रैल में लगभग 11.7 मिलियन बैरल प्रतिदिन से गिरकर लगभग ग्यारह दशमलव सात पैच ग्यारह दशमलव छह मिलियन बैरल प्रतिदिन हो गया। उत्पादन जो कोरोना वायरस महामारी के प्रभाव से उबर रहा है, अभी भी 2019 में अपने रिकॉर्ड उच्च 12.3 मिलियन बीपीडी से काफ़ी नीचे है। साथ ही तकनीकी रूप से बाजार लंबे समय पर समय तक परिसमापन के अधीन है क्योंकि बाजार में खुले ब्याज में माइनस सात दशमलव आठ पाँच फीसदी की गिरावट के साथ अड़तालीस सौ चौदह पर बंद हुआ है, जबकि कीमतों में माइनस सिक्सटी रुपये की गिरावट आई है और अब कच्चे तेल को आठ हज़ार बयासी पर समर्थन मिल रहा है और इसके नीचे सात हज़ार नौ सौ नौ रुपये के स्तर का परीक्षण देखा जा सकता है। साथ ही आपको बता दें कि प्रतिरोध अब आठ हज़ार तीन सौ छियासठ रुपये पर देखे जाने की संभावना है। ऊपर एक कदम कीमतों का परीक्षण आठ हज़ार चार सौ सतहत्तर देख सकता है।